वर्रा में लोकप्री हो रा चला खर्रा खाने वाले बकरे को एक मननत पूरी करने वाले बकरे के रुपे लोग पूछते हैं जयाला ध्यान दे इस कबर क्यों हो? वर्वा शहर में कुछ दिनों पहले हमारे विशेश प्रतिल्दी चेतन लुथड़े ने खर्रा खाने वाले बक्रे के बारे में तुष्तार पुरुक जानकारी दी थी अब उस बक्रे की कुछ विशेशताएं हम आप तक पहुंचा रहे हैं इस बक्रे का नाम शेरा है और इस बक्रे को शाम लुखंडे नामक व्यक्ति ने पीर शाह वली बाबा के दरगा पर मनत के रुप में छोड़ा था उसके बाद यह बकरा मोहरम के अवसर पर घर पर आता था जिसके कारण मनत को पूरा करने वाले बकरे के रूप में इसकी ख्याती हर तरफ हैलने लगी और वहीं इस बकरे को कोई महराज तो कोई शेरा कहकर बुलाने लगा और कोई भी इस बकरे को बानता नहीं था और अब व बकरे का कुछ निश्चिश समय है और उस वक्त उस थान पर वह पहुच जाता है। उसके घर आने का भी समय तए है landed शाम के समय वह दरगा पर पहुंचता है। धरगा घर में होने से घर का फाटक लगा रहता है और वह फाटक बकरा अपनी जीब से खोल कर घर में जाता है और जब चुनाओ का समय आता है उस वक्त दरगा में चुन कर आने के लिए मनत मांगी जाती है और उस वक्त इस बकरे के सर पर टोपी लगाई जाती है महरम के समय इसी बकरे की पूजा भी की जाती है जिसके कारण मन्नत को पूरा करने वाले बकरे के रूप में इसकी पहचान हो चली है जिस प्रकार इसकी लोगबिरता खर्रा खाने वाले बकरे के रूप में हर तरफ फैली हुई है उसी प्रकार घर आने पर एक मनुशी के तरह व्योस्षी दरवाजा खोलना और घर में जाना वहीं दूसरी होत किसी शुब कारे के समय अगर यह बकरा किसी व्यक्ति को दिखता है तो वह शुब माना जाता है और वही काराने की लोग हाथ में खailable लेकर इस बकरे की राथ देखते रहते हैं और वहीं इस बकरे के समय में हमारे विशेष टतिन दी छेतन लुठ defeat सम्मन्रित से जांकारी हासिल किई और साथ में दर्गा के सबन में भी उन्होंने पूछा वो इस समवन में क्या जानकारी दी आप सोय सुझे उनिदी लिवाने। क्या की विवाने। सब्सक्राइब तो यह थी बख्रे की कुछ विशेस्ता हैं जो हमने आप तक पहुंचाई सी टीवी के लिए हमारे विशेस प्रत्रिनी दी चेतन लुथरिक साथ राजन मर्दानिक रिपोर्ट